नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप? मैं Sanjay Chauhan discovery study circle के यूट्यूब परिवार में आपका स्वागत करता हूं और संविधान की एक नई क्लास के साथ फिर आपके समक्ष प्रस्तुत। संविधान की क्लास लगातार चल रही है, एक के बाद एक, और शुरू से हम संविधान स्टार्ट किए हुए हैं। बिल्कुल ध्यान रखना बच्चों, जिस तरह का मैं आपको संविधान पढ़ा रहा हूं, ये संविधान आपको देखो, कहते ना कि जब आप कोई चीज देखते हो, जब आप कोई सामान खरीदने जाते हो, तो जो आपकी आवश्यकता आप उससे वो ले लो। तो जिस तरीके से मैं आपको संविधान पढ़ा रहा हूं, मैंने आपको पहले बताया है, ये उस लेवल का संविधान है जिसको जो भी आपका एग्जाम हो, चाहे वो आपका एग्जाम यूपी यूपीपीएससी प्री का हो, टीजीटी का हो, यूपी पुलिस का हो, यूपीएसआई का हो, या कोई भी अन्य एग्जाम हो, इससे आप उन चीजों को ग्रहण कर सकते हो। अब देखिए बच्चों, पेपर का स्टैंडर्ड लगातार बढ़ रहा है। बोलेंगे जीएस तो को तो पल्ले पड़ती नहीं है। वो जीएस पल्ले इसलिए नहीं पड़ती है क्योंकि जीएस के बारे में आप केवल फैक्चुअल पढ़ते हो, कंसेप्ट के साथ उसको जोड़कर नहीं पढ़ते। ठीक है, चलो मेरी कोशिश है कि लगातार आपको बेहतर से बेहतर दे सकूं। samvidhan ki visheshtaएं देखते हैं आज कि भारतीय संविधान की क्या विशेषताएं हैं, और भारत के साथ साथ हमारे संविधान को आप जानते हैं उधार का बोरा कहा गया है। उधार का बोरा इसलिए कहा गया बच्चों संविधान को कि संविधान के बहुत सारे अधिकतर प्रावधान जो हैं वो हमने बाहर से लिए हैं। 1935 के अधिनियम से 2/3 लिया गया है, तो 1935 का जो अधिनियम है वो भी तो बाहर से आया है। उसके अलावा हो जो चीजें बहुत सारी, वही बच्चों कहां से ही, वो भी सब बाहर से आई हैं। तो ज्यादा चीजें हमने क्या ली, बाहर से ली हैं, तो इसलिए बोलते हैं उधार का बोरा है। तो उधार का बोरा संविधान बोला गया है, तो वो उधार कहां कहां से मेन लिया है? सबसे मेन तो था ना ब्रिटेन, ब्रिटेन से, और दूसरा यूएस से, संयुक्त राज्य अमेरिका। इन दोनों देशों के संविधान का प्रभाव भारतीय संविधान पर सबसे ज्यादा पड़ा है बच्चों। ब्रिटेन का प्रभाव इसलिए पड़ा है संविधान पर क्योंकि 1861 से ब्रिटेन से ही भारत परिषद अधिनियम और भारत शासन अधिनियम बनकर लगातार भारत में आ रहे थे, जिनका उच्च परिणाम 1935 का अधिनियम था। और 1935 का अधिनियम का ही दो तिहाई भाग क्या है, हमारे संविधान का अंग बनाया गया है। तो लगातार जब वहां से चीजें चली आ रही थी तो हमने उसी संसदीय प्रणाली को आगे बढ़ाने का प्रयास किया, जो 1946 के कैबिनेट मिशन में अंतरिम सरकार, उससे पहले 1919 के चेम्स मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के अधिनियम में जो बात आप जानते हैं बच्चों, जैसे कि द्विसदनीय व्यवस्था केंद्र के स्तर पर कर दी गई थी, एक विधानसभा और एक राज्य परिषद। तो हमने वैसी व्यवस्था संसद के रूप में जब संविधान लिखा उसमें भी हमने वैसी रखी। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि ब्रिटेन से और यूएसए से सबसे ज्यादा प्रभावित है। हालाँकि बहुत सी चीजें कनाडा से ली गई हैं, ऑस्ट्रेलिया से भी है, साउथ अफ्रीका से भी है, बहुत सी जगह से है, लेकिन इन दोनों का प्रभाव क्या सबसे ज्यादा है। इसका प्रभाव इसलिए क्योंकि हम इसके अधीन थे, तो इंग्लैंड खुद अपनी संस्थाओं को भारत पर आरोपित कर रहा था, तो उन्हीं को हमने आगे बढ़ाया। उनमें बदलाव करने के बाद यूएसए विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान तो नहीं है, लेकिन विश्व का सबसे पहला लिखित संविधान है। बड़ा तो भारत का लिखित संविधान, पर सबसे पहला क्या है, यहाँ का संविधान है। मैंने आपको पहले बताया था कि लगभग सभी देशों के संविधान इसी से इन्फ्लुएंस हुए हैं, इसी से प्रभावित हुए हैं यूएसए से। तो हम भी स्वाभाविक रूप से प्रभावित होने थे कि भाई अमेरिका में क्या लिखा गया, कि वो भी लोकतंत्र है हमारे जैसा, हम भी लोकतंत्र है, तो दोनों लोकतंत्रों में किस तरह की चीजें आनी चाहिए, तो हम हमारे पर यह प्रभाव पड़ा। तो samvidhan ki visheshtaओं के तहत अब हम जो चीजें पढ़ेंगे वो देखिए आप, ठीक। एक तो सब जानते हैं भारत का संविधान लिखित संविधान है और विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, इसमें दो कोई राय नहीं है। लिखित संविधान है विश्व का सबसे बड़ा, लेकिन जितनी विशेषताएँ हैं उनके पीछे कोई ना कोई लॉजिक, कोई ना कोई कारण है, तो वो लॉजिक, वो कारण जानना अनिवार्य है। सबसे पहले हम देखते हैं कि भारत का संविधान जो लिखित संविधान है कैसा है, लिखित संविधान भारत का संविधान। नंबर एक विशेषता कैसी है लिखित संविधान की, लिखित संविधान, लिखित संविधान, ये पहली विशेषता है। लिखित संविधान है, विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। आइवर जेनिक्स, कौन, याद रखिए नाम, आइवर, आइवर जेनिक्स ने इसे विश्व का सबसे बड़ा संविधान बताया। आइवर जेनिक्स ने भारत संविधान को विश्व का सबसे बड़ा संविधान बताया। किसने? आइवर जेनिक्स ने, कि विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। याद रहेगी बात, आइवर जेनिक्स ने कहा कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इस नाम जरूर याद रखेगा। लिखित संविधान के पीछे कारण यह है कि हमारा संविधान बच्चों संघात्मकता के नजदीक है, नहीं संघात्मक संविधान है। संघात्मक संविधान का मतलब होता है, मैंने आपको अपनी सबसे पहली वीडियो में बताया था इसके बारे में कि जिस देश में केंद्र और राज्य, केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का विभाजन होता है। केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का विभाजन होगा और वो विभाजन किस तरीके से है, किस प्रकार से विभाजन किया गया है, ये कहीं स्पष्ट लिखा होना चाहिए, तभी तो चीजें चलेंगी। अगर लिखा हुआ नहीं है तो राज्य अपनी जवाबदेही मांगेंगे, अपना स्वायत्तता मांगेंगे कि हमें ये दो। जब बातें संविधान में लिख दी गई हैं तो लिखी हुई बातों को सबके लिए मानना अनिवार्य हो जाता है। ठीक, तो केंद्र और राज्यों का संविधान है, क्योंकि संघात्मक संविधान है, तो इसके लिए क्या बनाया जरूरी क्या था, लिखित संविधान है। और केवल लिखित ही नहीं है, ध्यान रखना बच्चों, केवल संविधान हमारा लिखित ही नहीं है, कुछ परंपराएं भी संविधान में हैं, कुछ परंपराएं भी हैं, कुछ मान्यताएं भी हैं, कुछ परंपराएं भी हैं, कुछ मान्यताएं भी संविधान में शामिल है। केवल लिखी हुई बातें ही संविधान नहीं है, कुछ परंपराएं भी हैं और कुछ मान्यताएं भी संविधान में दी गई है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, भारत के लोकसभा अध्यक्ष थे सोमनाथ चटर्जी, सोमनाथ चटर्जी, उन्होंने एक परंपरा डाली थी हमारे संविधान के अंदर, हमारी संसदीय प्रणाली में, कि जैसे कोई लोकसभा अध्यक्ष बनता है तो उसे अपनी राजनीतिक दल से, अपनी पार्टी से प्राथमिक सदस्य से इस्तीफा दे देना चाहिए कि वो लोकसभा अध्यक्ष बन गए, एक संवैधानिक पद पर आ गया है, तो इसलिए वो किसी दल का सदस्य नहीं है, बल्कि वो सदन का अध्यक्ष है जहाँ सभी दल के लोग बैठे होते हैं। यह परंपरा डाली गई सोमनाथ चटर्जी के द्वारा, लेकिन इस परंपरा का आगे फिर निर्वाह नहीं किया गया। क्योंकि निर्वाह नहीं किया गया, मैं आपको बताऊं, मैंने आपको पहले बताया है कि जैसे हमारे संविधान के बारे में कहा जाता है कि हमारा संविधान लिखित संविधान होने के साथ साथ एक बेहतर और व्यावहारिक संविधान है, एक प्रैक्टिकली संविधान है, व्यावहारिक संविधान है। यह किसी भी देश के आपातकाल और सामान्य अवस्था में पूरे तरीके से देश को चलाने में सक्षम है। हमारा संविधान अगर सफल नहीं होता है तो हम ये कह सकते हैं कि संविधान गलत नहीं था, बल्कि चलाने वाले सही नहीं थे। अगर सोमनाथ चटर्जी द्वारा डाली गई परंपरा का निर्वाह आगे भी किया जाता तो यह संभव था कि भारत में एक नई परंपरा चलती और लोकसभा अध्यक्ष बनने के बाद अध्यक्ष के कुर्सी पर बैठा व्यक्ति किसी एक दल की तरफ ना देखकर संपूर्ण सदन की तरफ देखता, तो एक बहुत अच्छी और एक बहुत स्वस्थ, एक हेल्थ परंपरा भारत के संविधान में शामिल हो जाती। तो ऐसी और बहुत सारी परंपराएं संविधान में शामिल की गई हैं, तो केवल लिखित ही नहीं है बल्कि कुछ परंपराएं भी होती है जो लिखी हुई नहीं होती हैं। आज संघात्मक संविधान है, केंद्र राज्य से क्या शक्तियों का विभाजन किया गया है, ठीक ना, इसलिए कैसा संविधान है लिखित। बड़ा संविधान क्यों है सबसे बड़ा?
बड़ा कहने का मतलब यह है कि बड़ा संविधान इसलिए कहते हैं कि केंद्र और राज्य और पंचायत इन तीनों का एक ही संविधान है। अमेरिका विश्व का सबसे छोटा बड़े देशों में लिखित संविधान है। सबसे छोटा लिखित संविधान कहां का है बड़े देशों में? यूएसए का है। बहुत कम अनुच्छेद वहां के संविधान में है। लेकिन क्या है, संघ का संविधान अलग, केंद्र का, और राज्य का संविधान अलग है। और है ना, हर राज्य को अपना संविधान बनाने का अधिकार है। जो राष्ट्रपति चुनाव प्रणाली है उसमें भी ध्यान रखना, लगभग अड़तालीस उनचास राज्य तो एक तरीके चुनाव करते हैं, बाकी दो तीन राज्य ऐसे हैं जिनकी चुनाव प्रणाली राष्ट्रपति चुनने की अलग है ना। बाकी और चीजों को लेकर मौलिक अधिकार हैं या अन्य चीजें चीजें जो हैं उनको लेकर भी अमेरिकी के राज्यों का संविधान अलग-अलग है। कुछ राज्यों ने अपने यहां इच्छा मृत्यु को अनुमति दी है, कुछ राज्यों ने इच्छा मृत्यु को अनुमति नहीं दी है, ठीक है ना। तो इस तरह का राज्य संविधान भी क्या वहां अलग-अलग है। तो हमारे यहां क्या है, एक ही किताब है। अगर मैथ की, रीजनिंग की और जीए की, जीके की एक किताब हो तो कैसे जाएगी वो मोटी। हमने क्या कर दिया उसको, अमेरिका ने क्या कर दिया उसको अलग अलग कर दिया। हमने एक किताब में लिख दिया। भाग पांच संघ की कार्यपालिका, संघ की विधायिका और संघ की न्यायपालिका, है ना। जानते होंगे आप भाग कौन सा, पांच। ये नाम जो लिख लीजिए आप, ठीक है ना। देखो संघ भाग पांच में क्या है, संघ है। भाग पांच में क्या है, संघ है। भाग छह में क्या है, भाग छह में क्या है, राज्य है। भाग सात समाप्त हो गया है। भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र है और भाग नौ में पंचायत है। भाग नौ में क्या है, पंचायत है। देखिए एक क्रम है, एक क्रम से शामिल किया गया है। भाग पांच क्या है, संघ के लिए, छह क्या है, राज्य के लिए, सात भाग समाप्त हो गया है। सात भाग में जो राज्य शुरू में बने थे उनमें ख श्रेणी के राज्य और ग श्रेणी के राज्य, क ख ग घ ए बी सी डी, तो बी और सी जो कैटेगरी के राज्य थे वो भारत में उन्नीस सौ छप्पन में समाप्त कर दिए गए थे। तो अब दो ही राज्य क श्रेणी के और घ श्रेणी के, तो भाग सात समाप्त हो गया है। भाग आठ में संघ राज्य क्षेत्र है और भाग नौ में क्या है, पंचायतें हैं। तो इनका सबका संविधान क्या है, एक ही है, इसलिए कैसा बन गया संविधान, बड़ा बन गया। यानी केंद्र, राज्य और पंचायतों का एक ही संविधान होने के कारण भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान हो गया है। जो संघात्मक संविधान है अधिकतर देशों में, उन देशों में केंद्र और राज्य संविधान क्या है, अलग अलग है। ठीक, लिखित संविधान इसलिए भी है कि केंद्र और राज्य संविधान कैसा है, केंद्र और राज्य का संविधान एक है और वो लिखा हुआ है कि भारत एक संघात्मक राज्य है और संघात्मक राज्य में केंद्र और राज्य संविधान अलग अलग होना चाहिए। तो एक तो बात यही, इसलिए आइवर जेनिंग्स ने कहा कि भारत का विश्व का सबसे विस्तृत और सबसे बड़ा संविधान जो है वो भारत का है। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
दूसरी विशेषता लेते हैं, लिखित और उसके अलावा। लिखित संविधान को हो गया, सबसे बड़ा भी हो गया। लिखित क्यों है? संघात्मक संविधान है, केंद्र और राज्य में शक्तियों का बंटवारा हुआ है। केंद्र के लिए संघ सूची, राज्य के लिए राज्य सूची, और दोनों को मिली हुई क्या सूची है? समवर्ती सूची है। तो इसे लिखित संविधान बनाना जरूरी था। बड़ा क्यों है? कि सबका संविधान शामिल हो गया। ठीक, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता मतलब होता है इकहरी नागरिकता। ध्यान बच्चों, ये एकात्मक संविधान का लक्षण है। किसका? एकात्मक संविधान का लक्षण है ये। ये पूछ सकता है कभी कि कुछ चीजें हैं, मैं बताऊंगा आपको कि एकात्मक संविधान के क्या-क्या लक्षण होते हैं। जैसे ही बताता हूं आपको मैं, एकात्मक संविधान का पहला लक्षण तो यही है, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता। दूसरा लक्षण अखिल भारतीय सेवाएं, अखिल भारतीय सेवा से आईएएस आईपीएस, अखिल भारतीय सेवा, अखिल भारतीय सेवा। दूसरा क्या है? राज्यपाल की नियुक्ति, गवर्नर, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा। आपातकाल, कौन सा बच्चों? आपातकाल। ये किसका वो है? ये एकल नाग, एकल संविधान के लक्षण है। एकल नागरिकता, अखिल भारतीय सेवा, ये सेंटर की सेवाएं होती है, केंद्र की। केंद्र भर्ती करता है, केंद्र के ही की मतलब नियंत्रक होता है केंद्र ही, ठीक है ना, केंद्र के ही प्रति उत्तरदायी होते हैं, पर काम किसके लिए करते हैं? राज्य के लिए काम करते हैं। तो अखिल भारतीय सेवाओं को कुछ लोग संघात्मक संविधान के लिए अच्छा नहीं मानते, क्योंकि राज्य ही सोचते कि इनके माध्यम से केंद्र इनके ऊपर नियंत्रण कर रहा है। तो अखिल भारतीय सेवाएं एकात्मक संविधान का लक्षण होता है, ना कि संघात्मक संविधान का। कि संघात्मक संविधान में प्रत्येक राज्य को अपनी सर्वोच्च सेवा चुनने का अधिकार होता है, ठीक है ना। पर हमारे यहाँ क्या है? सर्वोच्च सेवा हमारे यहाँ आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, भारतीय वन सेवा, भारतीय पुलिस सेवा और भारतीय प्रशासनिक सेवा, इन तीनों सेवा की नियुक्ति यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग करता है और वो राज्य के लिए काम करते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए क्या मानते हैं इसको? एकल, एकल संविधान का लक्षण मानते हैं और संघात्मकता के लिए इसको विरोधी मानते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अमेरिका में वहां के गवर्नर का चुनाव होता है, याद है आपको? अमेरिका में वहां गवर्नर क्या है? वहां की जनता चुनाव करती है। जब वहां की जनता वहां के गवर्नर का चुनाव करती है तो जनता भाग लेती है उसमें, उसका राष्ट्रपति से कोई मतलब नहीं रहता। हमारे यहां कौन है? राष्ट्रपति है।
उसका राष्ट्रपति नियुक्ति करता है गवर्नर की, और गवर्नर के प्रति उत्तरदायी है, यानी एक प्रकार से राज्यपाल की दोहरी भूमिका होती है। एक तो राज्य का मुखिया होता है और एक राष्ट्रपति का एजेंट होता है। राष्ट्रपति का मतलब केंद्र सरकार। तो ये चीज होती है, ये भी किसके वो है, एकल नागरिकता का प्रावधान है। आपातकाल, आपातकाल में तो आप जानते हो कि सारा का सारा संविधान कैसा होता है, केंद्र के पास। सारी पावर कहां चली जाती है, केंद्र के पास। आपातकाल तीन तरह का होता है, पढ़ेंगे हम आगे चल के। तो आपातकाल के समय सारी पावर कहां चली गई, केंद्र के पास। तो कैसा बन गया वो, एकात्मक बन गया। संघात्मक तो ना, राज्य का अस्तित्व समाप्त हो जाता है। मतलब राज्य तो रहते हैं पर राज्य की जो शक्ति होती है वो सारी कहां चलेगी, वो केंद्र के पास चलेगी। एक इसका प्रावधान और भी है, धन्यवाद बच्चों। राज्य का अस्तित्व, राज्य का अस्तित्व संसद पर निर्भर करता है। किस पर? संसद पर, यानी केंद्र पर निर्भर करता है। कितने राज्य बनाने हैं, दो राज्य को मिलाना है, दो राज्य को मिला के एक राज्य बनाना है, एक राज्य के चार टुकड़े करने हैं, क्या करना क्या नहीं करना, राज्य रखना है कि नहीं रखना है, केंद्र शासित प्रदेश को राज्य बनाना है और राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बनाना है, ये सारा अधिकार किसको है, संसद को। और वो भी कैसे, साधारण बहुमत से। यानी जो दल सत्ता में है, जो दल सत्ता में है, केवल वही ये काम कर सकता है, उसके लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता नहीं है। संसद को यानी केंद्र को मजबूत करने वाली बात है, तो ये भी कहा जाता है एकात्मकता की हो जाता है। अगर कभी पूछे एकात्मक संविधान का लक्षण क्या है, तो एकल नागरिकता, अखिल भारतीय सेवाएं, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा, आपातकाल का प्रावधान और राज्य का अस्तित्व संसद पर निर्भर करना, है ना। हमारे संघ को बोलते हैं विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ, यानी हमारे राज्य विनाशी हैं, उनका विनाश हो सकता है। जब उन्नीस सौ पचपन छप्पन में केवल चौदह राज्य थे, आज जस्ट डबल राज्य हो गए, अट्ठाईस हो गए। हो सकता है अगले सौ सालों में छप्पन राज्य हो जाएं, संभव है कितने जाए, छप्पन राज्य हो जाएं अगले सौ सालों में। तो सौ साल के बाद जो जनसंख्या होगी वो भी कहेगी अमेरिका की तरह कि भारत में भी छप्पन राज्य है ना, पचास राज्य हैं, अब भारत में छप्पन राज्य हैं, इस तरह का। या हो सकता है कि अट्ठाईस के बजाय कितने बचे, चौदह बचे, पर ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि आने वाला समय राज्य को स्वायत्तता देने वाला समय होगा, राज्य को अधिक कार्य शक्ति देने वाला समय होगा। भारत में जब तक अलगाववाद है, अलगाववाद है, क्षेत्रवाद है, भाषावाद है, जब तक ये सारे वाद हैं, नक्सलवाद है, जब तक तो केंद्र को मजबूत होना अनिवार्य है।
केंद्र अगर मजबूत ना होता बच्चों तो अब तक ममता बनर्जी जैसे लोग, ममता बनर्जी जैसे लोग क्या एक अलग से स्वायत्तता की मांग नहीं करते? अगर केंद्र मजबूत ना होता, बिल्कुल करते। तो भारत में ऐसे अलगाववाद को बनाए रखने के लिए केंद्र का मजबूत होना अनिवार्य था। यही सोच संविधान सभा के लोगों की रही कि भारत में यह प्रवृत्ति ज्यादा है, क्योंकि हम बहुलतावादी संस्कृति वाले देश हैं। हमारे यहाँ क्या संस्कृतियों की बहुलता है, बहुत सारे धर्मों के लोग हैं। एक पंजाबी और एक बंगाली में धरती आसमान का अंतर है। पंजाबी की सोच और बंगाली की सोच, एक कश्मीरी की सोच और एक एक आपका केरल वाले की सोच, खान पीन, रहना सहना, संस्कृति, मान्यताएं, परंपराएं सब अलग अलग हैं। ऐसे लोगों को एक साथ रखना इतना आसान नहीं था, इसलिए केंद्र को मजबूत किया गया, राज्य मजबूत नहीं, क्योंकि अगर राज्य मजबूत होते तो क्षेत्रवाद को बढ़ावा मिलता, और क्षेत्रवाद को बढ़ावा मिलता तो कहीं ना कहीं भारत के टुकड़े टूटने के डर ज्यादा होते। इसलिए हमारे क्या रखा गया, केंद्र को पावरफुल रखा गया और राज्य को, राज्य का अस्तित्व कहां पर कर देगा, केंद्र यानी संसद पर। तो ये एकात्मक संविधान के लक्षण है। इसी में से एकल नागरिकता है, यानी केवल हम किस नागरिक, केवल हम केवल भारत सरकार के नागरिक हैं, हम उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार के नागरिक नहीं हैं। अमेरिका में नागरिकता दोहरी नागरिकता है। वहां का कोई राज जो व्यक्ति होगा, तो वहां का जो व्यक्ति है, जैसे जो बाइडेन है, तो जो बाइडेन अमेरिकी नागरिक भी और जिस राज्य के हैं वो, मान लियो कैलिफोर्निया के, जहां कहीं भी हो वो, तो वहां के भी नागरिक हैं और अमेरिका के नागरिक भी हैं। तो वहां का एक व्यक्ति दो का नागरिक होता है, एक अमेरिकी यूएसए और एक उस राज्य का नागरिक होगा। क्योंकि जो जैसे टेक्सास प्रांत है, एक प्रांत कैलिफोर्निया, एक प्रांत वर्जीनिया, एक प्रांत अलास्का है, इन चारों प्रांतों में बच्चों ध्यान रखना, जो अधिकार हैं, जो संविधान है, जो विधि विधान है, वो चारों राज्यों के कुछ मात्रा में अलग अलग होंगे। संघ के तो एक जैसे होंगे, राज्य कुछ मात्रा में क्या होंगे, अलग अलग होंगे। हो सकता है कैलिफोर्निया जो व्यक्ति टेक्सास जाएगा उसको वह अधिकार ना हो जो कैलिफोर्निया में रहने वाले व्यक्ति को राज्य ने दिए हैं। वह अधिकार हो सकता है वर्जीनिया में या टेक्सास में उस व्यक्ति को ना मिले। जिसमें अभी बताया आपको कि कुछ राज्यों में क्या हुआ, इच्छा मृत्यु को मान्यता दे रखी है, जैसे वर्जीनिया वगैरह है ना, तो किसमें एक दो में हो रहा है, तो इनमें इच्छा मृत्यु को यानी व्यक्ति अपनी इच्छा से अपनी मृत्यु मांग सकता है, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ है अनुच्छेद 21 हमें जीने का अधिकार देता है, मरने का अधिकार नहीं देता। दूसरी बात, ना हम अपने मौलिक अधिकार को त्याग सकते हैं। अमेरिकी नागरिक अपने मौलिक अधिकार को त्याग सकता है, यानी वो जीने के अधिकार को छोड़ सकता है। हमारे यहां यह अधिकार नहीं है, हम जीने का अधिकार नहीं छोड़ सकते। सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में भारत के अंदर पैसिव यूथेनेशिया, पैसिव यूथेनेशिया, इसका मतलब होता है कि निष्क्रिय इच्छा मृत्यु का प्रावधान किया है, पर यह अधिकार नहीं हमारा। केवल सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन दी है, कुछ चीजें हैं उसमें कि अगर ऐसा होता है कोई बीमार है बहुत ज्यादा है, डॉक्टरों के पैनल ने मना कर दिया कि वो व्यक्ति जीवित नहीं रह सकता है, तो उसको निष्क्रिय यानी पैसिव यूथेनेशिया, निष्क्रिय इच्छा मृत्यु की अधिकार है उसको, पर यह उसका मौलिक अधिकार नहीं है कि हम अपना मौलिक अधिकार त्याग नहीं सकते। अनुच्छेद 21 हमें केवल और केवल जीने का अधिकार देता है, मरने का अधिकार बच्चों अनुच्छेद 21 हमें नहीं देता है। याद रहेगी बात, हमें यह अधिकार नहीं देता मरने का अधिकार। तो ये आपके एकात्मक यानी एकल नागरिकता होगी। अमेरिका में दोहरी नागरिकता है और इंग्लैंड क्योंकि एकात्मक संविधान है तो वहां कैसी नागरिकता है, वहां एकल नागरिकता है। दोहरी नागरिकता का प्रावधान हमने कुछ विदेशियों के लिए किया है, याद रहेगी बात, कुछ विदेशियों के हमने भारत की नागरिकता देने का प्रावधान किया है, लेकिन वो प्रावधान अलग है, उसका संघात्मक या एकात्मक से कोई मतलब नहीं है। वो जो भारतीय मूल के अमेरिका या ब्रिटेन में रह रहे हैं, जिसको डायस्पोरा बोलते हैं, वहां के लोगों को, जो भारतीय मूल के या जो एनआरआई हैं, उन लोगों को कुछ अधिकार दिए गए हैं। सब नहीं है, वो वोट नहीं दे सकते, भारत में कृषि योग्य या बाग के लिए वो जमीन नहीं खरीद सकते, पर शिक्षा, स्वास्थ्य, ये उनको पूरा अधिकार मिला भारत में। तो वो केवल भारतीय मूल के लोग या भारत से जो बाहर रह रहे हैं वो लोग हैं, उन्हें भारतीय डायस्पोरा बोलते हैं। उसका हमारी संघात्मक और एकात्मक पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। तो ये बच्चों ये जो लिख लीजिएगा आप कि कौन कौन से लक्षण किसके हैं, एकात्मक के हैं। ठीक, चलिए ये हो गया आपका इनके लक्षण, ये अपनी नोटबुक में जरूर लिखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो क्या नंबर 3, संविधान की सर्वोच्चता। संविधान की सर्वोच्चता, संविधान की सर्वोच्चता ध्यान रखना बच्चों। भारत ने दुनिया को बुद्ध दिया, बुद्ध, बुद्ध मतलब महात्मा बुद्ध। हमने दुनिया को बुद्ध दिया, हमने दुनिया को बुद्ध के माध्यम से मध्यम मार्ग दिया। क्या दिया? मध्यम मार्ग दिया। मध्यम मार्ग को हम समन्वयकारी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? समन्वयकारी मार्ग भी कहते हैं। किसको? मध्यम मार्ग को। समन्वयकारी मतलब होता है बच्चों ध्यान रखिएगा कि दोनों पक्ष या कोई भी बहुत सारे पक्ष एक दूसरे की कमियों को छुपाते हुए अच्छाई को ग्रहण करें और एक बीच का ऐसा मार्ग निकाले जो मार्ग जनता के कल्याण के लिए हो। तो हमने क्या किया बच्चों, ध्यान रखिएगा, हमने संविधान की सर्वोच्चता को अपनाया है, जबकि इंग्लैंड में क्या है, इंग्लैंड के अंदर ध्यान रखना बच्चों, इंग्लैंड के अंदर संसद सर्वोच्च है। कौन? संसद। सबसे ज्यादा पावरफुल संसद अगर दुनिया की है तो इंग्लैंड की है, ठीक है ना। वहां पे संसद सर्वोच्च क्यों है? कि संसद जो कानून बनाती है उस कानून को किसी भी न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती।
संसद ने जो कानून बनाया वो कानून सर्वोच्च है, उस पर राजा यानी इंग्लैंड का राजा भी उस पर अनुमति नहीं रोक सकता। किसी न्यायालय में भी उस कानून को हम उसके खिलाफ मुकदमा दायर नहीं कर सकते, नहीं उस कानून को जो वहां की संसद ने बनाया उसको किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। कारण क्या है? अमेरिकी जो संसद इंग्लैंड की, वहां पे दो सदन है, एक house of common, house of common, एक house of lords. House of lords, house of lords जो है ना वहां का, जैसे हमारी राज्यसभा है ऐसी वहां पर हाउस ऑफ लॉर्ड्स है। हाउस ऑफ लॉर्ड्स ही बच्चों वहां का जो है वो सुप्रीम कोर्ट है और वही सदन भी है वहां का। तो जो कानून इन दोनों सदनों में बनेगा, हाउस ऑफ लॉर्ड्स की इतनी भूमिका है, क्या उस कानून को किसी, किसी अन्य अदालत में जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स सर्वोच्च कानून है कहीं चुनौती दी जा सकती है? चुनौती कैसे देंगे कि जितने भी कानून हो, जितने भी वहां पर कोर्ट होंगे वो सब इसके नीचे तो कोर्ट होंगे। तो बड़े कोर्ट को छोटे कोर्ट से चुनौती मिलती है, छोटे के निर्णय कहां मिलेगी? बड़े में मिलेगी। तो अब वहां पर क्या है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स ही वहां का सुप्रीम कोर्ट है। अब जो ही वहां का सुप्रीम कोर्ट है और वही कानून बना रहे हैं, तो कहां चुनौती दोगे आप? तो संसद पावरफुल है। इंग्लैंड की संसद के बारे में बच्चों ये कहते हैं कि इंग्लैंड की संसद केवल लड़के को लड़की और लड़की को लड़का नहीं बना सकती, बाकी दुनिया का कोई ऐसा कानून नहीं है जो वहां की संसद ना बना सके और उस कानून को कोई भी चुनौती देने वाला नहीं है इंग्लैंड के अंदर। कहां पर? इंग्लैंड के अंदर की बात है। तो वहां पर संसद सर्वोच्च है। कौन? संसद। कहां पर? इंग्लैंड के अंदर। अब देखो हमारे यहां कौन सर्वोच्च होगा? नहीं, अब तो यूएस देखते हैं, यूएसए को, यूएसए वहां पर बच्चों धना, वहां पर न्यायपालिका सर्वोच्च है। कौन? न्यायपालिका, न्यायपालिका। वहां पर न्यायपालिका सर्वोच्च है। वहां पर क्या है? न्यायपालिका सर्वोच्च है। हमारे यहां कौन, हम इंग्लैंड में क्या थी? संसद सर्वोच्च थी। यानी वहां पर जो न्यायपालिका है, ध्यान बच्चों, न्यायपालिका को संसद द्वारा, जिसे संसद को बोलते हैं वहां कांग्रेस, क्या बोलते हैं संसद को? वहां की संसद को बच्चों कांग्रेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कांग्रेस। तो वहां की संसद क्या है? कांग्रेस है। तो वहां की कांग्रेस द्वारा बनाए गए किसी भी कानून को वहां की न्यायपालिका में चुनौती दी जा सकती है, और वहां की न्यायपालिका कांग्रेस द्वारा बनाए किसी भी कानून को, किसी भी कानून को पूर्णतः समाप्त कर सकती है।
पूर्णतः समाप्त कौन? कांग्रेस। ये कांग्रेस का मतलब होता है लोगों का समूह। अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर जो कांग्रेस शब्द आया है वो भी इसी कांग्रेस से दादा भाई नौरोजी के कहने पर शामिल किया गया था। उससे पहले कांग्रेस का नाम था अखिल भारतीय राष्ट्रीय यूनियन। अखिल भारतीय राष्ट्रीय यूनियन नाम था इसका। अब क्या नाम है? अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम है। उन्नीस में नाम कांग्रेस पड़ा था, उससे पहले नाम इसका यूनियन था। ठीक है, ये देखिए आप, तो कांग्रेस जो है, संसद जो है वहां की कोई कानून बनाती है तो उस कानून की समीक्षा करने का अधिकार किसे है? वहां के फेडरल कोर्ट को है। वहां पर भी ना हर राज्य का अपना फेडरल कोर्ट है, फेडरल कोर्ट कर रहा है, हर राज्य का अपना हाई कोर्ट है, वही वहां का सुप्रीम कोर्ट है। यानी हर राज्य का अपना एक सुप्रीम कोर्ट है जो राज्य के मामले देखता है, और वो राज्य के मामले सर्वोच्च है। पूरे संघ का एक वहां संघीय न्यायालय जिसे बोलते हैं फेडरल कोर्ट। वो फेडरल कोर्ट केवल संघ के मामले देखता है, और संघ यानी कांग्रेस संसद वहां की, तो कांग्रेस द्वारा बनाया गया कोई भी कानून की समीक्षा कौन करता है? न्यायपालिका। और न्यायपालिका उस कानून को पूर्णतः समाप्त कर सकती है। दूसरी बात, जो न्यायपालिका है उसकी शक्तियों को वहां की संसद सीमित नहीं कर सकती। वहां की संसद को अधिकार नहीं है वहां के जजों की नियुक्ति करने का। वहां पर जजों की नियुक्ति करने के लिए एक अलग से कमीशन की स्थापना की गई है। वो कमीशन पूरा संवैधानिक संस्था है, वही कमीशन वहां के जजों की नियुक्ति करता है, और वो जजों की जो नियुक्ति करता है वही उसको हटाने का भी अधिकार रखता है। हमारे यहां ऐसा नहीं है। हमारे यहां ये तो है कि हमारी संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून की सुप्रीम कोर्ट समीक्षा कर सकता है और उस कानून को शून्य घोषित कर सकता है, शून्य घोषित कर सकता है। लेकिन न्यायपालिका की शक्ति को सीमित करने का अधिकार संसद के पास है। न्यायपालिका जजों की नियुक्ति का अधिकार संसद के पास है। न्यायपालिका जजों को हटाने का अधिकार संसद के पास है। तो संसद ने भी अपनी तरफ खींच लिया न्यायपालिका को, और न्यायपालिका ने अपनी तरफ खींच लिया। इसीलिए आइवर जेनिंग्स ने कहा था कि भारत का संविधान एक अद्भुत समन्वयकारी संविधान है, एक ऐसा समन्वय अपनाया है जो वास्तव में बहुत ही अद्भुत है, आश्चर्यजनक है। क्योंकि हम बुद्ध के देश हैं, हम महात्मा बुद्ध के देश हैं, जहां महात्मा बुद्ध ने हमें समन्वयकारी मध्यम मार्ग दिया है। हम सभी मार्गों को आपस में मिलाकर एक ऐसा मार्ग निकाल सकते हैं जो सबको, सबके कल्याण के लिए हो, सबको स्वीकार्य हो। तभी तो आजादी के सत्तर वर्ष बाद भी हम बहुलतावादी संस्कृतिवादी देश, जहां अनेक संस्कृति लोग हैं, आज भी टूटने की बात नहीं हुई। जो टूटे हम सैंतालीस में, वो टूटने के पीछे भी तुष्टिकरण की नीति थी, अंग्रेजों की भी कुछ मात्रा तक, कुछ मात्रा तक कांग्रेस की भी, और बहुत अधिक जहां कले सब कुछ मुस्लिम लीग की थी। खैर, वो बहुत सारी चीजें उसके विभाजन के लिए। यहां मतलब यह कहने का कि अमेरिका के अंदर ना कांग्रेस यानी वहां की संसद जो कानून बनाती है उसको न्यायपालिका पूर्णतः समाप्त कर सकती है। ये पावर हमारे यहां भी सुप्रीम कोर्ट को दी गई है। लेकिन वहां पर न्यायपालिका की नियुक्तियों का अधिकार जो है वो वहां की संसद यानी वहां की कार्यपालिका को, को भी नहीं है। हमारे यहाँ कैसे इसके बात पढ़ेंगे तो हमारे यहाँ क्या है, संविधान की सर्वोच्चता है, ना कि हमारे यहाँ संसद सर्वोच्च है, ना कि हमारे यहाँ कौन है, न्यायपालिका सर्वोच्च है। किसी भी लोकतंत्र के चार स्तंभ होते हैं, जानते हो आप कितने स्तंभ होते हैं किसी भी लोकतंत्र के? देखो ये ध्यान आप, किसी भी लोकतंत्र के चार स्तंभ होते हैं, आप जानते हैं। एक तो कार्यपालिका होती है, विधायिका और न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, तीन स्तंभ है। हमारे यहाँ ना तो विधायिका मतलब संसद, मतलब संसद, ना तो हमारे यहाँ संसद पावरफुल है, ना हमारे यहाँ कौन है, न्यायपालिका पावरफुल है, ना हमारे यहाँ कार्यपालिका पावरफुल है, एग्जीक्यूटिव बॉडी। इसमें राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और आपका उपराष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद शामिल होते हैं कार्यपालिका में। तो ना तो हमारे यहाँ ये पावरफुल है, ना हमारे यहाँ ये पावरफुल है, ना हमारे यहाँ ये पावरफुल है। हमारे यहाँ कौन है? संविधान। कौन है? संविधान सर्वोच्च है हमारे यहाँ। संसद सर्वोच्च इंग्लैंड में है, न्यायपालिका सर्वोच्च कहाँ है? अमेरिका में। क्योंकि न्यायपालिका सर्वोच्च इसलिए है कि न्यायपालिका वहां की कांग्रेस द्वारा बनाए गए कानूनों को पूर्णतः समाप्त कर सकती है। दूसरी बात, यह प्रावधान हमारे यहां भी है, लेकिन जो दूसरे नंबर का प्रावधान है ये हमारे यहां नहीं है बच्चों। कैसा? वो नंबर क्या है देख लीजिए आप। वो नंबर ये है, वो नंबर ये है बच्चों ध्यान रखना कि जो न्यायपालिका है, जो न्यायपालिका है इसे बोलते हैं स्वतंत्र न्यायपालिका, स्वतंत्र न्यायपालिका। ये चौथा लक्षण हो गया। स्वतंत्र न्यायपालिका हमारे यहां भी है और हमने ये यूएसए से ही लिया है। कहां से लिया? यूएसए से। हमारे यहां क्या है कि हमारे यहां भी अगर संसद कोई कानून बनाती है या कोई विधानमंडल कानून बनाता है, कोई राज्य कानून बनाता है, तो कोई विधानमंडल कानून बनाए यानी कोई राज्य कानून बनाए, तो उस कानून की समीक्षा करने का अधिकार, समीक्षा का अधिकार सुप्रीम कोर्ट और विधानमंडल के कानून को हाई कोर्ट को अधिकार है। यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों सदन विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून की समीक्षा कर सकते हैं। संसद कोई कानून बनाती है तो सुप्रीम कोर्ट उसकी समीक्षा कर सकता है और उस कानून को उस मात्रा तक जहां तक वो संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन करता है समाप्त कर सकता है, उस मात्रा तक जहां तक वो उल्लंघन करता है, या फिर संपूर्ण कानून समाप्त कर सकता है, संपूर्ण कानून समाप्त कर सकता है। 2014 में ऐसा हुआ है। 2014 में बीजेपी सरकार जब सत्ता में आई तो इसने एक न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया बच्चों, न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया, उसी तर्ज पर जैसे कि अमेरिका में होता है कि हमारे यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट है या जो हाई कोर्ट है, जो उनके न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है कि राष्ट्रपति कोई भी काम मंत्रिपरिषद की सलाह के बिना नहीं कर सकता। जो नियुक्ति का प्रावधान है वो राष्ट्रपति है, जो कार्यपालिका का अंग है, और मंत्रिपरिषद भी कार्यपालिका का अंग है, उसके मंत्री संसद का अंग है। तो तीनों पावर, दोनों पावर क्या आपस में जुड़ गई ना, कार्यपालिका भी, विधायिका भी और न्यायपालिका भी। यानी न्यायपालिका पर कंट्रोल हो गया किसका? कार्यपालिका का और संसद का। यानी नियुक्ति करेंगे। अब जो अधिकार हटाने का है वो संसद को या महाभियोग जैसी प्रक्रिया, महाभियोग नहीं, महाभियोग जैसी प्रक्रिया के द्वारा। अब जो मैंने आपको बताया 2014 में न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया, सुप्रीम के भारत सरकार ने कहा कि जो न्यायाधीश हैं, जो लो कैटेगरी जो ना, जैसे लोअर स्तर पर जो जुडिशरी है, जिला न्यायालय, तहसील है, या जो डिस्ट्रिक्ट न्यायालय, जो ऊपर हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, कहा कि भारत की जुडिशरी में एक तो करप्शन बहुत ज्यादा हो गया, ये सरकार का तरफ था, करप्शन बहुत ज्यादा हो गया है, जजों का हस्तांतरण करना एक बड़ी चुनौती हो जाता है, जजों की नियुक्ति करना एक बड़ी चुनौती हो जाता है। इसलिए जजों की नियुक्ति जो करनी चाहिए वो कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से ना होकर एक न्यायिक नियुक्ति आयोग बने। उस न्यायिक नियुक्ति आयोग में कुछ न्यायाधीश भी होंगे, कुछ सरकार के नुमाइंदे भी होंगे, कुछ जानकार भी होंगे जो कानून के जानकार होंगे। यानी एक प्रकार से ऐसा आयोग बना दिया जहाँ पर न्यायाधीशों के साथ साथ कुछ सलाहकार होंगे जिनको कानून की जानकारी होगी, यानी वो भी सरकार के नुमाइंदे होंगे, कुछ सरकारी प्रतिनिधि भी होंगे। एक प्रकार से आयोग को सरकार ने अपने कब्जे में लेने का प्रयास किया। तो न्यायिक नियुक्ति आयोग बना और तर्क ये दिया कि जुडिशरी में हम त्वरितता लाना चाहते हैं, शीघ्र कार्य हो, ट्रांसफर शीघ्र हो, नियुक्तियाँ शीघ्र हो, शीघ्र हो, सरकार का नियंत्रण ज्यादा हो, ये सब काम करना चाहते हैं। अब ये काम कर दिया, संसद ने कानून बनाना था, कानून बना दिया। अरुण जेटली उस समय भारत के विधि मंत्री थे, कानून बन गया, कोई दिक्कत नहीं है, एक योग्य व्यक्ति थे, अच्छा कानून बनाया। जब कानून सुप्रीम कोर्ट में गया, समीक्षा की सुप्रीम कोर्ट ने, तो सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के अटॉर्नी जनरल ना, भारत के महान्यायवादी से पूछा, अक साहब ये बताइए कितने जजों पर आज तक मुकदमा चला है और कितने जजों को हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से सजा मिली है और वो सजा जेलों में काट रहे हैं। जी कोई नहीं, ऐसा तो आज तक हुआ ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट के केवल तीन चार जजों पर ही महाभियोग जैसी प्रक्रिया लगाने का प्रयास किया गया, बल्कि महाभियोग लगा ही नहीं।
उन्होंने कुछ पहले इस्तीफा दे दिया, कुछ पे सिद्ध नहीं हुआ, सिद्ध मतलब महाभियोग की प्रक्रिया चली नहीं भारत में आज तक, और जो बाकी जज जिन्हें वो सिद्ध नहीं हो पाया कोर्ट के द्वारा। करप्शन है नो डाउट, पर तर्क ये दिया महान्यायवादी ने, अब ठीक है जी चला नहीं तो अब फिर सुप्रीम कोर्ट ने महान्यायवादी साहब ये बताइए कि राजनीति में कितने सांसद ऐसे हैं जिन पर मुकदमा चला, कितने मंत्री ऐसे हैं जिन पर मुकदमा चला और जो अब जेलों में एक दो तीन चार गिनने लगे, मतलब पता करूं गिनने लगे, मतलब बहुत सारे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा अटॉर्नी जनरल साहब वहां चेंज करिए जहां सकता है, यहां चेंज करने का सकता नहीं है। तो न्यायिक नियुक्ति आयोग को वहीं का वहीं बच्चों ध्यान रखना, न्यायिक नियुक्ति आयोग को वहीं का वहीं कैंसिल कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। जय श्री राम, कुछ नहीं होगा, खत्म कर दिया वहीं। यह है सुप्रीम कोर्ट की पावर। न्यायिक नियुक्ति आयोग सुनता है अभी कोई है, है ही नहीं, खत्म कर दिया। क्योंकि वहां चेंज करिए, वहां बदले, यहां बदलने सकता नहीं है। यह है सुप्रीम कोर्ट की पावर। न्यायिक नियुक्ति आयोग को वहीं का वहीं समाप्त कर दिया गया। तो ये चीज थी। ठीक बच्चों, ये समीक्षा होगी, कौन कर सकता है? Supreme court. ऐसी कौन करता है? हाई कोर्ट करता है। तो, तो स्वतंत्र न्यायपालिका। अब देखते हैं इसके बाद, बस एक और रहेगी स्वतंत्र न्यायपालिका, लिखित संविधान हो गया, एकल नागरिकता होगी, स्वतंत्र न्यायपालिका होगी, लिखित, हाँ। पांचवी नम्य और अनम्य, अनम्य संविधान, नम्य और अनम्य, या कह लो नम्य मतलब लचीला और कठोर संविधान। कठोर संविधान वो होता है जिस संविधान में संशोधन करना, संशोधन करना बहुत मुश्किल होता है, और लचीला उसे बोलते हैं जहां संशोधन करना बहुत आसान होता है। क्या होता है? बहुत आसान होता है। तो उसे बोलते हैं संशोधन करना आसान हो, लचीला, जहां मुश्किल हो वहां से क्या बोलते हैं? कठोर संविधान। हमारे संविधान में संशोधन तीन तरीके से होते हैं, साधारण बहुमत से, विशेष बहुमत से, जिसे दोहरा बहुमत बोलते हैं, और राज्यों की अनुमति के बाद। साधारण बहुमत से भी होते हैं, यानी आधे से एक अधिक बहुमत, विशेष बहुमत दोहरे बहुमत से, दो तिहाई बहुमत से भी होते हैं, और एक पहले आधे राज्य की अनुमति और फिर संसद करती है। तो तीन तरीके से संसद में हमारे संविधान संशोधन हो सकता है। जो संशोधन की प्रक्रिया है, अगर बहुत आसान है प्रक्रिया, बदलना जैसे इंग्लैंड का संविधान है, कहाँ का? इंग्लैंड का संविधान। तो इंग्लैंड के संविधान में परंपराएं हैं, केवल मान्यताएं हैं, उनको बदलना क्या है? आसान है, उनको चेंज करना आसान है परंपराओं को। तो इसलिए बोलते सबसे जो नम्य संविधान है, सबसे जो लचीला संविधान है, वो कहाँ का है? इंग्लैंड का है। अमेरिकी संविधान में जो यूएस का संविधान है, वहां पर संशोधन करना बहुत मुश्किल है। वहां के संघीय संविधान में जो संघीय संविधान है, क्योंकि हमें तो उससे मतलब है, संघीय संविधान को बदलने में कोई भी संशोधन करने के लिए पहले आधे राज्यों से एक अधिक राज्य की अनुमति लेनी पड़ती है। और वहां बच्चों सारे राज्य ब्लू स्टेट और रेड स्टेट में बटे होते हैं। कुछ राज्य पर्पल स्टेट होते हैं। रेड जो रिपब्लिकन वाले हैं, ब्लू जो डेमोक्रेटिक राज्य हैं। तो जिन राज्य में गवर्नर और वहां की सरकार ब्लू वाली है, डेमोक्रेटिक है, वो तो अनुमति नहीं देगी। अगर जैसे इस समय डेमोक्रेटिक सरकार है तो कुछ राज्य में कैसी है? रिपब्लिकन की है, तो रिपब्लिकन वाले राज्य अनुमति नहीं देंगे। तो वहां के संविधान में संशोधन करना बहुत मुश्किल है कि वहां हर संशोधन के लिए, पर संशोधन, हर एक संशोधन के लिए पहले आधे से एक अधिक राज्य की अनुमति चाहिए, तब वहां की संसद उसमें संशोधन कर सकती है, ठीक है ना। तो बहुत मुश्किल है। तो सबसे जो कठोर संविधान है वो कहां का है बच्चों? वो यूएसए का है। अब हमारा संविधान ना तो कठोर है ना कैसा है, बहुत लचीला, कोई बदल देगा। कुछ प्रावधान ऐसे हैं जैसे नए राज्य बनाना हो, है ना, राज्य का नाम बदलना हो, सीमा बदलनी हो, विधान परिषद बनाना हो, विधान परिषद समाप्त करनी हो, कई ऐसे और कानून भी हैं, वो सब साधारण बहुमत से होते हैं, तो लचीला हो गया। कुछ कानून कैसे हैं, उनके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए। अगर मौलिक अधिकारों में बदलाव करना है, कुछ चीज बदलनी है, संविधान के अंदर कुछ मेन प्रावधान करना है, तो हमको चाहिए का क्या? विशेष बहुमत। और अगर किसी संशोधन से केंद्र और राज्य प्रभावित हो रहे हो, जैसे जीएसटी था, केंद्र और राज्य प्रभावित हो रहे हो, जैसे अभी समान नागरिक संहिता आने वाला है, तो समान नागरिक संहिता के लिए आधे से अधिक राज्यों की अनुमति आवश्यक होगी, तो उसके लिए आधे राज्य की अनुमति और फिर संसद की अनुमति, तो बहुत कठोर हो गया। तो हमारा ना तो क्या है लचीला, ना क्या हमारा कठोर है, दोनों के बीच की क्या है कड़ी है, इसलिए बोलते हैं हमारा जो है संविधान दोनों के बीच का मिश्रण है, ना कठोर है ना क्या है लचीला है। ठीक है बच्चों, आज की जो क्लास है वो यहीं तक रहेगी। कुछ चीजें बच गई हैं जो मैं नेक्स्ट क्लास में लूंगा। जैसे मैंने आपको बताया अभी कि एक तो एकात्मक संविधान और संघात्मक संविधान, संघात्मक संविधान। एकात्मक के लक्षण तो बता दिए मैंने आपको, अब संघात्मक के बताने लगे। अगली जो क्लास होगी हमारी वो संघात्मक संविधान के लिए ही होगी कि संघात्मक संविधान के क्या क्या लक्षण होते हैं और भारत में कौन कौन से लक्षण मौजूद हैं। क्या हमारा संविधान संघात्मक है या सहकारी संघवाद है या अर्धसंघीय है। अगली क्लास का मैटर ये रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट्स अवश्य करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज का लाभ मिल सके। ठीक है बच्चों, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।